Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की क्लास में स्टडी करेंगे Natural एंड Artificial Refrigeration के बारे में। तो Natural फिनोमिना से जो होने वाला रेफ्रिजरेशन होता है, जैसे कि natural ice, well water, spring houses, वो क्या होते हैं, Natural Refrigeration का एग्जाम्पल होते हैं। और ये हमने आर्टिकल वन में डिस्कस किया था, यानी कि फर्स्ट क्लास जो कि इंट्रोडक्शन क्लास थी उसमें हमने डिस्कस किया था। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कर सकते हैं और बाकी के सब्जेक्ट भी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हैं अपने लिए। तो शुरू करते हैं। और जो Artificial Refrigeration होता है, जैसे कि आर्टिफिशियली हम रेफ्रिजरेशन प्रोवाइड करते हैं, उसमें क्या मैकेनिकल एनर्जी का यूज़ करते हैं। और मैकेनिकल एनर्जी का यूज़ इस तरीके से करते हैं कि जो भी कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं रेफ्रिजरेशन साइकिल के दौरान, उसके अकॉर्डिंग चेंज होता है। Artificial Refrigeration के अंदर एक वोलेटाइल लिक्विड यूज़ करते हैं जिसको कि हम रेफ्रिजरेंट बोलते हैं। वो बॉयल होता है। कैसे बॉयल होगा? अपनी कंडीशंस को चेंज करेगा, इस तरीके से चेंज करेगा कि जो भी सराउंडिंग ऑब्जेक्ट रहने वाले हैं रेफ्रिजरेंट के, उसकी हीट को अब्जॉर्ब करके अपने के अंदर लेके चला जाएगा, गेन कर लेगा। फिर उसको क्या करेगा, कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करेगा, यानी कि जो सराउंडिंग ऑब्जेक्ट है उनकी हीट को एब्जॉर्ब कर लिया, उसको वे कूल हो जाएंगे, उनका टेम्परेचर कम हो जाएगा, और जिसकी वजह से जो भी रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होगा, और बाकी की जो हीट जो उसने एब्जॉर्ब करी उसी साइकिल के दौरान हीट को रिजेक्ट कर देगा, जहाँ पे ऑब्जेक्शन नहीं है, जहाँ पे हम कर सकते हैं, यानी कि आउटसाइड सिस्टम के हीट को रिजेक्ट कर देगा। तो जो जितने वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल है इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं। जितने भी वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल्स हैं इसी प्रिंसिपल पे बेस काम करते हैं। और जो Artificial Refrigeration जो प्रोसेस है उसमें हम रेफ्रिजरेंट का यूज़ करते हैं, तो क्या है वो हीट को रिमूव करता है और क्या है रिजेक्ट करता है आउटसाइड स्पेस के अंदर, और स्टेट को अपने चेंज कर लेता है। यानी कि जो रेफ्रिजरेंट यूज़ होता है वो प्रोसेस के दौरान रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट प्रोवाइड करते दौरान क्या अपने स्टेट को चेंज कर लेता है। ओनली जो एयर रेफ्रिजरेशन सिस्टम है उसके अंदर स्टेट चेंज नहीं होती है, क्योंकि air as a refrigerant use करा हमने तो जो इतनी through out the cycle air ही रहने वाली है, यानी गैस ही रहने वाली है। तो जो भी Artificial Refrigeration मेथड्स हैं तो हम नेक्स्ट आर्टिकल में, नेक्स्ट क्लासेस में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना आप। Thank you, have a nice day.